हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? Nisha kitchen official में आप सबका स्वागत है। तो गाइज़ आज हम बनाएँगे फ्रेंच फ्राई, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो मैंने यहाँ पे आलू को अच्छे से छील के, धो के काट लिया है और मैंने यहाँ पे आलू को रख दिया है। तो चलिए इसमें हम पानी डाल देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है और 10 मिनट के लिए इसको हम कवर करके रख देंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी गाइस तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आपके पास वीडियो पहुँच जाए। तो गाइस 10 मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से एकदम आलू रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको दिखाते हैं। हम आपको देखिए बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से पानी अलग कर देते हैं। तो ये ऐसे हम निकाल लेंगे सारे आलू को। तो ये देखिए मैंने अच्छे से निकाल लिया है प्लेट में। इसके बाद सूती कपड़ा में गाइस इसको हम अच्छे से पोंछ लेंगे आलू को, ताकि जो ये पानी है एकदम अच्छे से सोख ले। तब हमारा जो फ्रेंच फ्राई है बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से एकदम सूख गया है। ऐसी तरह आप भी पोंछ लीजिएगा और सुखा लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर तेल को रखा था गर्म होने के लिए मीडियम फ्लेम पे, तो गर्म हो चुका था तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। आप देख सकते हैं अच्छे से आलू को। तो ये देखिए बहुत अच्छे से यहाँ पे हमारा फ्रेंच फ्राई बन रहा है, आप देख सकते हैं। गाइस कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मैं वो लेकर के अगले वीडियो में आऊँगी ज़रूर। और बताइएगा ये भी कि आपको रेसिपी कैसा लगा। तो चलिए अगर वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और आपको दिखाती हूँ फ्रेंच फ्राई कितना मस्त और सुपर टेस्टी बना है। तो ये आप देख सकते हैं, एक बार हम इसको फिर से निकालेंगे प्लेट में। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं, तब जाकर हमारा जो फ्रेंच फ्राई है बहुत ही टेस्टी बनेगा गाइस। तो इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए मैं इसी तरह सारा निकाल लूँगी प्लेट में। तो मैंने निकाल लिया था और ठंडा कर लिया था इसको अच्छी तरीके से। इसके बाद फिर मैं दोबारा वापस इसको डालूँगी इसमें। तो ये देख सकते हैं आप बहुत ही एकदम ठंडा है, पंखा से मैंने ठंडा कर लिया था, आप भी कर लीजिएगा। तो ये ठंडा करने के बाद वापस मैंने यहाँ पे दोबारा फिर से डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हमारा जो है फ्रेंच फ्राई बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो आप लोग भी इसी तरह बनाइएगा, आप आप लोगों का भी फ्रेंच फ्राई बहुत ही अच्छा बनेगा। तो ये देखिए बहुत अच्छे से एकदम पक रहा है हमारा जो है फ्रेंच फ्राई, तो आप देख सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंच फ्राई हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको निकालते हैं प्लेट में। तो मैंने यहाँ पे इसको देख सकते हैं, निकाल रही हूँ आप बहुत अच्छे से तेल को भी। तो यहाँ पे मैंने बटर पेपर रख के उस पर मैंने निकाल लिया है ताकि तेल जो भी होगा इसमें लगा अच्छे से वो कवर कर लेगा उसमें बटर पेपर में। तो चलिए मैं इसको अच्छे से सारा फ्रेंच फ्राई निकाल लूँगी। बहुत ही टेस्टी बना है गाइज़, आप लोग भी ट्राई ज़रूर करिएगा। एकदम सिंपल तरीका है, कोई कुछ भी नहीं करना है। आप घर पे ही बहुत ही अच्छे तरीक़ा से आप भी बना करके खा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे फ्रेंच फ्राई अच्छे से निकाल लिया है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ मैं। तो ये देखिए हमारा फ्रेंच फ्राई कितना टेस्टी एकदम बना है। तो ये अच्छे से तेल आप देख सकते हैं कवर कर लिया है बटर पेपर में। तो ये देखिए आप फ्रेंच फ्राई बहुत ही टेस्टी एकदम बन के रेडी हो गया है। तो ऐसे ही आप भी बनाइएगा ज़रूर। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए गाइस मैंने यहाँ पे प्लेट पे रख लिया, थोड़ा सा मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। और चाट मसाला मिला दीजिएगा आप लोग भी, थोड़ा सा बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डाल दिया सब कुछ, अब अच्छा लग रहा है। और आप लोग भी ऐसे ही बना कर के ट्राई ज़रूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care guys.